हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं cryptovel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। एंड यहाँ पे बात करते हैं हम लोग bitcoin, crypto markets and newses के बारे में। तो सबसे पहले bitcoin की बात करें तो कल मैंने आपको एक रोड मैप बताया था कि क्या प्रोबेबिलिटी सिनेरियोज यहाँ पे बन सकते हैं जहाँ पे कि जो bitcoin है उसमें कहीं ना कहीं अभी भी हमें डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। जब तक अप मोमेंटम आने में भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, अप मोमेंटम थोड़ा सा हैवी है और कहीं ना कहीं अगर bitcoin में बात करें तो अप मोमेंटम को आने के लिए एटलीस्ट 22,800 को ब्रेक करना इसेंशियल है। तो ये अगर ये वाला जो लेवल है इसको अगर हम थोड़ा सा रेड कलर के अंदर कर दें, ये लेवल ब्रेक नहीं होता है तो bitcoin के लिए अभी भी जो चांसेस है वो कहीं ना कहीं नीचे जाने के ज़्यादा हैं और हमें अभी जो बॉटम है वो लगता हुआ यहाँ पे मिल सकता है, जिसके आ, आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं अभी जो बॉटम है वो फिक्सली यहाँ पे नहीं हुआ है। हालांकि अभी मार्केट ने बहुत ज़्यादा मोमेंटम नहीं लिया है। कल से अगर आप देखने की कोशिश करें तो कल हमने इस बेस की बात करी थी जिसके बाद bitcoin थोड़ा सा पंप हुआ है, अभी थोड़ा सा डंप हुआ है, लेकिन मार्केट ने अभी तक इस सपोर्ट को यहाँ पे ब्रेक नहीं करा है। जब तक मार्केट सपोर्ट को ब्रेक नहीं करा ये थोड़ा सा एक अच्छा इंडिकेशन है, लेकिन आने वाले टाइम के अंदर अगर 18,300 के आसपास का जो सपोर्ट है ये ब्रेक होता है तो मार्केट नीचे 17,500 को टेस्ट यहाँ पे कर सकता है, फिर ऊपर की तरफ वापस मार्केट रेजिस्टेंस बना के नीचे की तरफ यहाँ पे गिरना स्टार्ट कर सकता है। तो इस चीज़ के ऊपर आप थोड़ा सा ध्यान यहाँ पे दे सकते हैं और अगर मार्केट में ऐसा कुछ सिनेरियो प्ले आउट होता है तो हम सभी को पता है कि हमें शॉर्ट के ट्रेड की तरफ ज़्यादा फोकस करना चाहिए। यहीं पे bitcoin के अगर डोमिनेंस की बात करें तो डोमिनेंस के अंदर भी हमें थोड़ा सा डिक्लाइन देखने को मिला है। जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि ये वाली जो लाइन है थोड़ी इंपॉर्टेंट है और अगर कोई भी डिक्लाइन फॉर्मेशन आता है तो प्राइसेस में भी पॉसिबल है कि इस वाली लाइन को टेस्ट करने की यहाँ पे कोशिश करें और इसके बाद जाके फिर हमें जो भी अप मोमेंटम है या फिर डाउन मोमेंटम है वो और ज़्यादा क्लियर यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। हालांकि ऊपर के जो लेवल है आप इसको एज अ रेजिस्टेंस कंसिडर कर सकते हैं, तो ये वाला लेवल आपके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो मैं इसको अभी फिलहाल में थोड़ा सा चाहे तो रेडी रखते हैं हम इसको रेजिस्टेंस लेवल के लिए, कलर थोड़ा सा बेटर यहाँ पे रहने वाला है। तो कहीं ना कहीं जो डोमिनेंस भी है वो एक तरीके से थोड़ी सी साइड में यहाँ पर आ चुकी है। यहीं पे अल्टकॉइन की डोमिनेंस की बात करें तो जैसे हम लोगों ने कल के दिन भी डिस्कस किया था कि अल्टकॉइन की डोमिनेंस यहाँ पे टकरा के नीचे गिर सकती है। आप देख सकते हैं अच्छा खासा क्रैश हमें देखने को मिला है, वापस से डोमिनेंस ट्राई कर रही है ऊपर जाने का, बट कहीं ना कहीं ये जो लेवल है कि ऐसा रेजिस्टेंस आप हिट कर सकता है एंड इसके अंदर भी आपको एक ट्रेंड लाइन देखने को मिलेगी ये वाली, और इन फ्यूचर अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है किसी भी केस में तो भी प्राइसेस के अंदर यानी कि जो अल्टकॉइन की डोमिनेंस है उसके अंदर आपको ड्रॉप देखने को वहाँ पे मिल सकता है। यहीं पे हम लोग बात करते हैं इथेरियम के बारे में, तो इथेरियम ने भी बहुत अच्छी रैली अभी फिलहाल में दी है। हालांकि कल इसके नीचे चल रहा था तो उम्मीद थी कि यहीं से ड्रॉप कर सकता है, बट जैसे मैंने आपको बताया कि एक साइडवेज रेंज है तो मार्केट अपने रेजिस्टेंस को भी टेस्ट कर सकता है, जिसकी वजह से प्राइसेस में वापस इंक्रीमेंट देखने को मिला। और इस इंक्रीमेंट के बाद में अगर हम थोड़ा ध्यान से देखें तो मार्केट आज ड्रॉप करने की कोशिश करिए, लेकिन अभी मिड लेवल के ऊपर आ गया है, तो इसके नीचे अगर कोई कैंडल क्लोज हो जाए तो ज़्यादा कंफर्मेशन मिलेगा कि हाँ मार्केट शॉर्ट होने वाला है। नहीं तो फिर चांसेस यहाँ पे भी इथेरियम में यही बनेंगे कि मार्केट यहाँ से पंप करे और फिर इसके बाद अगर कोई डंप करना चाहता है तो हमें इस वाले लेवल के ऊपर यानी कि जो लेवल अभी हमें देखने को मिलता है इस जोन पे अराउंड 1400 डॉलर के आसपास, उस पर थोड़ा सा फोकस यहाँ पे रखना चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ से कोई रिएक्शन मिलता है देन हम लोगों के पास फिर 1000 तक की उम्मीद हो सकती है।
नहीं मिलता है तो शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि इथेरियम थोड़ा सा और ऊपर जाए और हमें दूसरे रेजिस्टेंस लेवल को टेस्ट करते हुए मिले, जिसके बारे में हम तब बात करेंगे जब फोर्टीन हंड्रेड डॉलर ब्रीच यहाँ पे हो जाएगा और हमारा स्टॉप यहाँ पे हिट हो जाता है। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इथेरियम के ही सीएमई चार्ट के बारे में। इसमें आप देख सकते हैं सिमिलर वही लेवल है जिसके बारे में हम बहुत टाइम से बात करते आ रहे हैं कि एक रेजिस्टेंस लेवल है एंड प्राइस क्योंकि इस वाले साइडवेज से निकला है तो मार्केट कहीं ना कहीं नीचे आ सकता है, बट यहाँ पर इसने एक और नया साइडवेज बना दिया है तो इसके ऊपर आपको फोकस थोड़ा सा करना चाहिए। नेक्स्ट पे हम लोग बात करते हैं लाइट कॉइन के बारे में। लाइट कॉइन में थोड़ी सी उम्मीद थी कि मार्केट ऐसे पंप कर सकता है, वापस अगर डिक्लाइन करता है तो इस सपोर्ट टूटना इंपॉर्टेंट है। अभी तक नहीं टूटा है तो 51 का थोड़ा वेट करते हैं ताकि मार्केट नीचे 42 तक यहाँ पे 41 डॉलर तक ड्रॉप यहाँ पे कर सके। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करते हैं बाइनेंस कॉइन के बारे में। तो बाइनेंस कॉइन फाइनली हमारे लेवल से इस लेवल को टेस्ट करने आ गया। जैसे मैंने आपको कल भी एक्सप्लेन किया था कि ये एक रेजिस्टेंस लेवल है तो इसको प्राइस दोबारा टेस्ट कर सकता है। हालांकि यहाँ पे प्राइसेस के अंदर थोड़ा पंप आने की कोशिश कर रहा है। अगर आप कैंडल को थोड़ा क्लोजली ऑब्जर्व करेंगे तो ये थोड़ी सी बुलिश टाइप की कैंडल्स बनाने की कोशिश कर रहा है। है रेड कैंडल, लेकिन कहीं ना कहीं जो बाइंग प्रेशर है वो थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा है। तो यहाँ पे दो सिनेरियोज प्ले आउट हो सकते हैं। एक सिनेरियो मैं आपको कल के दिन बता चुका हूँ कि मार्केट अगर यहाँ से रिजेक्शन दे देता है और सपोर्ट को तोड़ता है टू फिफ्टी सेवन डॉलर का, तो ही हमें शॉर्ट का एक अच्छा ट्रेड मिलेगा नीचे तक। नहीं तो हो सकता है कि इनडायरेक्टली यहाँ पे मार्केट थोड़ा स्पाइक करे या थोड़ा सा और ऊपर जाए और मार्केट का जो सेकंड रेजिस्टेंस जोन है जिसको कि आप यहाँ पे मार्क कर सकते हैं अराउंड थ्री हंड्रेड डॉलर के आसपास, वहाँ तक मार्केट टेस्ट करे और उसके बाद फिर मार्केट के अंदर कोई भी गिरावट इन फ्यूचर हमें देखने को मिल सकती है। तो थोड़ा सा बाइनेंस कॉइन पे ध्यान दीजिएगा, ये थोड़ा बुलिश यहाँ पे ज़्यादा लग रहा है। तो अगर ऐसा कोई सिनेरियो प्ले आउट होता है तो हम इसको इस तरीके से भी एज्यूम कर सकते हैं कि हाँ मार्केट लाइक ऐसा कुछ प्ले आउट यहाँ पे मे भी शायद हो जाए जिसमें आपको एक फेक आउट मिले ट्रेंड लाइन का और उसके बाद रेजिस्टेंस से मार्केट यहाँ पे गिरता हुआ मिल सकता है। और नहीं होता तो फिर हमें पता है कि कौन से लेवल्स पे हम लोग ट्रेड यहाँ पे कर रहे हैं। एक्सआरपी की बात करें तो एक्सआरपी भी अपनी ट्रेंड लाइन को भी अच्छे से होल्ड करा है, कल के प्राइस से बाउंस कर चुका है। जैसे मैंने बताया था आपको कि यहाँ पे थोड़ा इंपॉर्टेंट लेवल है तो आपको कोई खास ट्रेड नहीं मिलेगा, ट्रेड इसके ब्रेक होने के बाद ही मिल सकता है। एंड स्टॉप लॉस आप मुझसे पूछ रहे थे तो वो अराउंड पॉइंट थ्री सेवन के नीचे रहने का फिलहाल के केस में अगर कोई लॉन्ग कर रहा है तो, लेकिन ध्यान रखें कि यहाँ पे शॉर्ट की पोजीशंस ना बने। अगर लॉन्ग की पोजीशंस बनती हैं तो ही ये स्टॉप लॉस वर्थ है और फिर आप टारगेट इसका पिछला हाई भी लेके चल सकते हो। बट अभी जितना हम लोग एक्सआरपी को देख रहे हैं ये एक बुलिश ट्रेंड की तरफ तो चल रहा है, तो अगर ऐसा कोई बाउंस आता है तो मे बी शायद हमें एक लॉन्ग का प्रॉफिट यहाँ पे मिल जाए। बट क्योंकि अभी मंथ की क्लोजिंग होने वाली है कल परसों के अंदर, तो हम लोगों को थोड़ा कॉशियस रहना चाहिए क्योंकि मंथ के एंड में भी मार्केट है ना बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो जाता है, जिसकी वजह से आपको जो डिसीजन लेने की दिक्कत है वो यहाँ पे आती है। तो एक तारीख को बेसिकली यहाँ पे क्लोज होगा हमारा कह सकते हैं मंथली कैंडल, तो उस दिन और डिस्कस करेंगे कि क्या पॉसिबल सिनेरियो बन सकता है। यहीं पे हम लोग बात करते हैं डॉट के बारे में। डॉट में आपको कल भी मैंने बताया था कि मार्केट यहाँ से थोड़ा सा बाउंस कर सकता है और यहाँ पे बाउंस होने के बाद मार्केट के लिए हाईएस्ट पॉइंट जो है वो बेसिकली तो थोड़ा ऊपर है 6.91, लेकिन अगर मार्केट इस लेवल के बीच से रिजेक्शन देगा और नीचे आता है तो सपोर्ट जब भी इसका ब्रेक होगा सिक्स डॉलर के आसपास का, तब हमें शॉर्ट देखने को मिलेगा। तो अभी जस्ट एक साइडवेज मार्केट यहाँ पे ऑफर किया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं नियो के बारे में। तो नियो को बहुत अच्छी खासी एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिला है। अगर आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखने की कोशिश करते हो, थोड़ा सा इसको नीचे करना पड़ेगा इस पॉइंट पे, तो नियो ने वापस एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस फेस किया, जिसके बारे में हमने कल बात करी थी कि ये एक डिसेंडिंग ट्रायंगल है और इसके चांसेस ज़्यादा होते हैं कि मार्केट इसको नीचे की तरफ ब्रेक करे। फिलहाल में ये लेवल था जिससे हमें एक रिजेक्शन मिला है और अगर ये कंटिन्यूस रहता है तो यस मार्केट के अंदर एक करेक्शन देखने को मिल सकता है। बट ध्यान रखिए कि ये फेक आउट है और अभी के इस टाइम तो हमें फेक आउट ही मिल रहा है। आने वाले इन फ्यूचर के अंदर अगर इसमें कोई चेंजेस हो जाते हैं या फिर जो प्राइसेस है वो इस तरह मोमेंटम दे देती हैं, देन फिर हमें कोई लॉन्ग पोजिशन की तरफ ध्यान देना चाहिए। लेकिन अभी जब तक हमें या तो कोई भी सिनेरियो क्लियर नहीं मिल रहा है तो हम ट्रेड से थोड़ा दूर रहेंगे एक दो दिन, और अगर मिल भी जाता है तो अभी शॉर्ट की तरफ थोड़ा ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं, क्योंकि मार्केट का जो आप कह सकते हैं वे है या स्ट्रक्चर है वो कहीं ना कहीं अभी भी शॉर्ट की तरफ यहाँ पे ज़्यादा वैलिड है। यहीं पे हम लोग बात करते हैं सोल के बारे में। तो सोल में भी मेरे थोड़ा एक्सपेक्टेशन थी कि मार्केट अगर थोड़ा बहुत बाउंस करता है तो मैं भी शायद इस लेवल को हिट करे देन वापस स्टॉप करें। तो मैंने आपको कल की वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आप थोड़ा डिटेल में देखना चाहो तो ये वाला वीडियो कल का जाके चेक कर सकते हो, उसमें मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया कि मार्केट क्या क्या मोमेंटम दे सकता है और इसको किससे हम लोग यहाँ पे जज कर सकते हैं, और अगर कुछ गड़बड़ होती है तो हमें कितने स्टॉप्स यहाँ पे रखने चाहिए। जैसे कि अगर इसमें कोई शॉर्ट हम यहाँ से करेंगे तो अब इससे स्टॉप हम लोग फोर्टी पॉइंट सेवन फाइव के आसपास रख के यहाँ पे चल सकते हैं। नेक्स्ट कॉइन की बात करें तो यह है कार्डेनो, जो कि स्टिल अभी भी ड्रॉप कर रहा है। कल के प्राइसेस के बाद से भी मार्केट ने थोड़ा सा ड्रॉपमेंट लिया है, तो अभी हम सपोर्ट ब्रेक होने का वेट करते हैं। पॉइंट फोर अगर ब्रेक होता है तो जो भी हमारा टारगेट है नीचे अराउंड पॉइंट टू थ्री का, वहाँ तक का टारगेट ले सकते हैं। एंड मैंने आपको जैसे बताया कि वॉल्यूम यहाँ पे डिक्लाइन करा, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकता है जहाँ पे कि प्राइसेस आपको नीचे गिरती हुई मिल सके। लेकिन जब तक सपोर्ट टूटेगा नहीं तब तक दिक्कत रहने वाली है, तो थोड़ा सा कॉशियस रहिएगा। नेक्स्ट पे बात करते हैं मैटिक के बारे में। तो मैटिक के अंदर भी मैंने आपको अभी तो आ, कह सकते हैं कि डाउनवर्ड का ही आपको मोमेंटम बताया है। एंड कहीं ना कहीं मैटिक में हमारे लिए जो मेजर जोन है वो पॉइंट टू सेवन के आसपास अभी भी बना हुआ है। बट यहाँ पे क्योंकि प्राइस थोड़ा सा स्टेबल होने की कोशिश कर रहा है तो यहाँ पर अगर प्राइसेस में कोई चेंजेस होते हैं तो हम इस ट्रेंड लाइन पे फोकस कर सकते हैं। इनडायरेक्टली अगर कहने की बात करें तो ये भी पॉसिबल है कि मार्केट एक बार ऊपर की तरफ जाए, देन मार्केट जब यहाँ पे नीचे आता है देन ये अपना कोई रेजिस्टेंस यहाँ पे फॉर्म कर सकता है, और उस रेजिस्टेंस के फॉर्म होने के बाद फिर जो मार्केट है वो नीचे के लेवल्स पे बाउंस करने की कोशिश कर सकता है। तो आप इसको इस तरह भी देख सकते हैं, अगर कुछ मार्केट में मोमेंटम आता है लाइक पॉइंट एट फाइव तक, तो हम अपने स्टॉप को फिर नाइन फोर के आसपास शिफ्ट कर सकते हैं और उसके बाद देख सकते हैं कि क्या मार्केट के अंदर करना चाहिए। लेकिन अगर सपोर्ट टूटता है तो डायरेक्ट शॉर्ट के ट्रेड्स मिल जाएंगे, जो और ईजी है। पॉइंट सेवेंटी, पॉइंट सिक्सटी नाइन के बाद यहाँ पे आपका सपोर्ट है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग डिसेंट्रलाइज माना के बारे में। तो माना में कल हमने एक फॉलिंग वेज की बात करी थी, जिसके ब्रेक ऑफ ब्रेक की बात हम लोग यहाँ पे कल कर ही रहे थे। तो इसमें भी दो पॉसिबिलिटी, या तो फेक आउट करे जैसे भी नियो के अंदर हुआ है और प्राइसेस को और डंप करे, डायरेक्टली डंप भी कर सकता है क्योंकि रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ नहीं, या फिर लास्ट अपॉर्चुनिटी के मार्केट ऊपर जाता है तो पॉइंट एट टू से भी हमें कहीं ना कहीं करेक्शंस देखने को मिल सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म में अगर मार्केट बुलिश होता है लाइक bitcoin, इथेरियम, सारी चीज़ें, तो यहाँ पर भी थोड़ा पॉजिटिव इफेक्ट मिल जाएगा। नहीं तो यहाँ पे आप जो सपोर्टिव जोन है बस आप उसको ड्रॉ करके रखो, जो करंट सिनेरियो के हिसाब से तो ये वाला है, यहाँ पे आपको एक सपोर्ट जोन ग्रीन कलर में हम इसको कर लेते हैं, ये वाला। अगर ये ब्रेक होता है तो मार्केट फिर नीचे आपके ब्लू जोन को टेस्ट कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं सेंट, हमारा आज का लास्ट कॉइन। तो यहाँ पे भी थोड़ा एक्सपेक्ट करा था कि मार्केट थोड़ा बहुत अगर ऊपर जाता है लाइक दिस, तो मार्केट के अंदर फिर करेक्शन होने की उम्मीद बढ़ जाएगी। लेकिन हाँ, यहाँ पे एक सिनेरियो देखने को मिल रहा है जो कि है शोल्डर, हेड एंड शोल्डर। अगर ये कंप्लीट होता है तो इसकी नेकलाइन ब्रेक के बाद हम लोग ट्रेड इसलिए ले सकते हैं और जितनी टारगेट आप एक्सपेक्ट यहाँ पे कर रहे हो वही टारगेट आपको नीचे जो कि पॉइंट सेवेंटी के आसपास तक यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ये एक मोटा मोटा हिसाब किताब है अभी टोकन्स का। और अगर आप यहाँ पे कोई भी ट्रेंड लाइन लगाना चाहते हो तो ऑलरेडी इस पॉइंट के आसपास है जहाँ पे कि जैसे मैंने ड्रॉ किया था तो लगभग थोड़ा एक्सपेक्ट हो सकता है कि मार्केट में अगर कोई पुश आता है तो ये लेवल पर हम देखेंगे कि क्या हमें कोई रेजिस्टेंस देखने को मिलता है, जैसे कि हमने बाकी कॉइन्स में देखा। और अगर मिलता है तो क्या यहाँ से एक शॉर्ट की पोजीशन क्रिएट करना सही है या फिर हम इसके सपोर्ट के ब्रेक के बाद से शॉर्ट की पोजीशन को ढंग से यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो ये थोड़ी बहुत चीज़ें जो कि हमें चार्ट्स के अंदर डेफिनेटली देखनी चाहिए और इससे हमें एक क्लियर आइडिया लगेगा कि मार्केट यहाँ पे क्या कर रहा है। एंड यस, सैंड के अंदर भी आपको ये चीज़ नहीं भूलना है कि सैंड के अंदर भी मार्केट ने वॉल्यूम डिक्लाइन किया है, यानी कि जो भी मोमेंटम आएगा वो बहुत बड़ा यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि डेली टाइम फ्रेम के अंदर आपका जो वॉल्यूम है वो ड्रॉप यहाँ पे कर रहा है, लेकिन सपोर्ट टूटेगा तो डाउनवर्ड का मोमेंटम आने के चांसेस ज़्यादा यहाँ पे रहने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों अब आते हैं अपनी न्यूज़ के ऊपर। हमने यहाँ पे कवर कर लिए हैं सारे टोकन्स। तो सबसे पहले यहाँ पे खबर आ रही है यूएई की तरफ से, यानी कि यूनाइटेड अमीरात, यूनाइटेड कह सकते हैं कि अरब अमीरात की तरफ से। तो बेसिकली इनके जो मिनिस्ट्री ऑफ इकोनॉमी है उन्होंने यहाँ पे दो अपने ऑफिसेस खोले हैं मेटावर्स के अंदर। तो आप ऑफिस नहीं, इनके हेडक्वार्टर्स बोल सकते हैं। पहला जो हेडक्वार्टर है वो आई थिंक इनका दुबई के लिए और दूसरा आई थिंक इनका एक और किसी आ, कह सकते हैं उनकी स्टेट के लिए था, दुबई एंड धाबी, अबू धाबी के लिए और दुबई के लिए यहाँ पे बेसिकली दो हेडक्वार्टर्स इन्होंने खोले हुए हैं। तो यहाँ पर अगर हम लोग करंटली बात करें तो ये अच्छी बात है जहाँ पे कि अब मेटावर्स के अंदर भी ये लोग इन्वॉल्व हो रहे हैं। और इन्होंने बताया कि ये जो हेडक्वार्टर है ये एक बेसिकली मल्टी स्टोरी बिल्डिंग यहाँ पे होने वाली है, जिसके थ्रू आप यहाँ पे देख भी सकते हो इस वाली इमेज में पीछे। प्ले तो नहीं करूँगा, दूसरे का क्लिप है तो कॉपीराइट का इशू हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होगी जो कि अलग अलग पर्पस को यहाँ पे सॉल्व करने वाली है। तो अगर दुबई के अंदर से आप ये वीडियो देख रहे हो तो कहीं ना कहीं आपके लिए एक ईजी चीज़ें होने वाली है, क्योंकि अब आप मेटावर्स से कनेक्ट होकर भी अपनी जो कंप्लेन है या फिर जो इकोनॉमिकल कंडीशन है या जो भी रूल्स रेगुलेशन चीज़ है वो आपको एक्सेस करना और ज़्यादा ईजी यहाँ पे हो जाएगा। तो crypto के आने के बाद से बहुत सारी चीज़ें ईज आउट तो हुई थी, उसके बाद जो नई नई टेक्नोलॉजीज आई हैं जैसे मेटावर्स है, वेब थ्री है, इसके बाद आप एन एफ टीज़ की बात करो तो वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा इवॉल्व करने की कोशिश कर रही है कि और हम कह सकते हैं कि आने वाला जो हमारा फ्यूचर है, अब फ्यूचर तो नहीं बोल सकते, अब ये मतलब प्रेजेंट में ही कह सकते हैं कि रियलिटी बन चुका है मेटावर्स, तो फ्यूचर में ये और अच्छे से ग्रो यहाँ पे कर सकता है। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है साउथ कोरिया की तरफ से। साउथ कोरिया ने यहाँ पे ऑर्डर दे दिया था दो एक्सचेंजेस जो कि है यहाँ पर कुकॉइन एंड ओकेएक्स की आप यहाँ पे थ्री थाउजेंड थ्री वन थ्री जो कि bitcoins है, जो कि एलिगली यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये टेरा लैब के जो को फाउंडर हैं यानी कि डू नो हुंग और डू नो जो कि इसके फाउंडर हैं उनके बेसिकली हैं, तो उनको यहाँ पे फ्रीज कर दिया जाए और यहाँ पे फ्रीज कर दिया गया है। तो मैंने पहले भी कहा है कि लूना से थोड़ा अभी दूर ही रहो, छोटे मोटे पंप्स या सारी चीज़ें पता नहीं क्या हो रहा है, लेकिन जहाँ पे आपको समझ नहीं आता है, जहाँ पे भरोसा नहीं हो पाता ना एक बार चीज़ के ऊपर, तो वहाँ पे थोड़ा सा डाउट रह जाता है। और ऐसा बेटर है कि आप अगर डाउट कर रहे हो तो उस चीज़ को आप थोड़े टाइम के लिए रिमूव कर सकते हो। बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, सिर्फ लूना अकेला प्रोजेक्ट नहीं है जो पूरे मार्केट में यहाँ पे है जिसके ऊपर शायद आपकी नज़र है। बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जिन पर आप जा सकते हो, अच्छे कोर फंडामेंटल्स के साथ वहाँ पे वर्क भी कर रहे हैं।
अगली दोस्तों एक अच्छी खबर आ रही है स्विफ्ट की तरफ से। स्विफ्ट आप सभी को पता होगा कि इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कितना बड़ा ग्लोबल जाइंट है, जहाँ पे कि सभी लोग पेमेंट करते हैं, तो स्विफ्ट मैकेनिज्म के थ्रू यहाँ पे किया जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे ग्लोबल फाइनेंशियल फर्म जो स्विफ्ट है, अब वो अपने प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको बेसिकली चेन लिंक प्रोटोकॉल के ऊपर यहाँ पे शिफ्ट कर रही है, जहाँ पे कि कहीं ना कहीं ऑन चेन इसका काम यहाँ पे होने वाला है। तो चेन लिंक की यूटिलिटी बढ़ रही है। कल चेन लिंक की एक और न्यूज़ आई थी कि स्टेकिंग स्टार्ट हो गई है और बहुत सारी चीज़ें, और चेन लिंक अब थोड़ा सा यहाँ पे लाइमलाइट में आना स्टार्ट हो रहा है, जहाँ पे इंटरऑपरेबिलिटी प्रोटोकॉल की तरह यहाँ पे एक्ट कर रहा है, यानी कि एक सामान को दूसरे सामान, यानी एक ब्लॉकचेन से दूसरी ब्लॉकचेन या एक डेटा को दूसरे डेटा में कन्वर्ट करने का ये हेल्प यहाँ पे कर रहा है। तो देखते हैं कि इससे चेन लिंक पे कितना ज़्यादा असर पड़ सकता है। और अगर इन फ्यूचर हम लोग बात करते हैं लिंक यूएसडीटी के चार्ट के थ्रू, क्योंकि ऑब्वियसली बात है लिंक पे हम लोगों को देखना चाहिए, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं अभी तो प्राइसेस में बहुत ज़्यादा डिक्लाइंस है और प्राइस थोड़ा अनस्टडी है, लेकिन अगर प्राइस नीचे आता है लाइक 4.6 4.5 डॉलर, तो वहाँ से कोई रिवर्सल देखने को मिलेगा, तो इन फ्यूचर हम उसको भी देख सकते हैं। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर की बात करें तो यार है बाइनेंस की तरफ से, और बाइनेंस ने बेसिकली यहाँ पे 1.5 मिलियन डॉलर्स वर्थ के जो आईएनआर रुपीज़ हैं उनको यहाँ पे सॉरी जो डॉलर्स हैं उनको बेसिकली यहाँ पे फ्रीज कर दिया है। आईएनआर मैंने इसलिए बोला क्योंकि इंडियन अथॉरिटी के कहने पे ये चीज़ें करी गई हैं, तो हाँ ये बात मान सकते हो कि आपका पैसा बाइनेंस में सेफ नहीं है, कभी भी फ़ोन घुमाया जा सकता है, इसका अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाए। तो बेसिकली यहाँ पे हुआ क्या कि एक गेमिंग एप्लीकेशन थी, ये बेसिकली आप कह सकते हो कि इन्होंने यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग करी है, जिसका नाम है ई नगेट्स। मैंने तो आज तक नहीं सुना, आपने सुना तो डेफिनेटली कमेंट में बता देना। तो ईडी ने बेसिकली यहाँ पे इन्हीं का अकाउंट फ्रोज किया है बाइनेंस एक्सचेंज के अंदर, और कहीं ना कहीं ये जो स्कीम थी आमिर खान से जुड़ी हुई थी, हालांकि एक्टर आमिर खान नहीं है, ये बेसिकली जो इसको ऑपरेट करा था उसका नाम यहाँ पे आमिर खान है, तो एक नाम के बहुत सारे शख्स होते हैं, आप उसको यहाँ पे देख सकते हैं। हालांकि इसकी मनी लॉन्ड्रिंग की इन्वेस्टिगेशन जुलाई से यहाँ पे चल रही थी, अब जाके चीज़ें सामने आई और कहीं ना कहीं 1.5 मिलियन जो कि एक बहुत बड़ा नंबर होता है, उतने यहाँ पे वर्थ के जो bitcoin आप कह सकते हो या फिर जो इनके क्रिप्टोज हैं उनको बेसिकली यहाँ पे सीज कर लिया गया। अब ये सीज क्यों करा गया, क्योंकि कहीं ना कहीं Wazirx का नाम यहाँ पे आ रहा है। हम सभी को पता है कि बाइनेंस के साथ Wazirx का कोऑर्डिनेशन था, उनकी जो डील हुई थी उसके बाद से जो Wazirx था वो आपको ऑफ चेन ट्रांजेक्शन देता था, और उसी के केस में यहाँ पर बाइनेंस के ऊपर उनका फंड शिफ्ट हुआ, जिसके बाद से यहाँ पे सारी चीज़ों को ग्रैब किया गया है। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है कॉइनबेस स्टॉक की तरफ से। तो अगर आप कॉइनबेस के स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे थे या फिर आपने कर रखा है तो आपके लिए एक बुरी खबर है, क्योंकि वेल्स फार्गो जो बैंक है वो इन्वेस्टर्स को कह रहा है कि जाओ जाके कॉइनबेस का स्टॉक बेच दो। बेसिकली इसके अंदर अगर बात करें तो इनका ये कहना है कि जो फाइनेंशियल जाइंट है उनका ये सिंपल सा कहना है कि क्योंकि कॉम्पिटिशन यहाँ पे बढ़ रहा है और जो मैक्रो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा है, तो ये स्टॉक परफॉर्म नहीं कर पाएगा और कहीं ना कहीं हम इसको सेल करके आगे निकलना चाहिए। हालांकि कॉइनबेस की अभी भी बहुत बड़ी रेपुटेशन है मार्केट में, तो वो आप डेफिनेटली देख सकते हो। अगर आप खुद भी कॉइनबेस के स्टॉक में coin token के अंदर इन्वेस्ट कर रहे थे तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें उस हिसाब से देखने को मिल जाएंगी। लेकिन कॉइनबेस के ऊपर थोड़े दिन पहले यहाँ पे एक एलिगेशन लगाया गया था, या फिर आप कह सकते हैं कि लॉ सूट फाइल किया गया था 350 मिलियन का, जहाँ जो कि पैटेंट इन्फ्रिंज का लॉ सूट है, और इसको यहाँ पे फाइल किया था वेस्टर्सम कैपिटल एलएलसी के अंदर। तो देखते हैं कि यहाँ पे क्या चीज़ें निकलती हैं और क्या कॉइनबेस डेफिनेटली यहाँ पे फॉल्टी निकलता है। अगर ऐसी कुछ चीज़ें होती हैं तो हाँ शॉर्ट टर्म में कॉइनबेस का प्राइस नीचे गिर सकता है। 350 मिलियन इनके लिए कोई बड़ा बात नहीं है, पैसा इतना देने का बहुत अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं बिलियंस ऑफ डॉलर में। लेकिन हाँ अगर ये एलिगेशन सही है जहाँ पे इन्होंने पैटेंट राइट को मतलब किसी और के पैटेंट्स को चुराया है, तो फिर कॉइनबेस के लिए यहाँ पे शायद सज़ा भी हो सकती है और बहुत लंबा चौड़ा इनका जो है मैटर भी यहाँ पे जा सकता है। तो अगर आप कॉइन coin token में या कॉइन के स्टॉक में इन्वेस्टेड हो तो डेफिनेटली चेकआउट करो कि आपको यहाँ पे क्या करना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं तो ये खबर आ रही है यूएसडीसी, जो कि अभी के टाइम पे देखा जाए तो बड़ा ही सेफ, बड़ा ही अच्छा टोकन माना जा रहा है। और अब इन्होंने कहा है कि हम लोग यहाँ पे कॉस्मोस 2023 के अंदर आने वाले हैं। तो बेसिकली सिंगापुर में एक इवेंट चल रहा है टोकन 2049, जिसकी डिटेल्स मैंने आपको शेयर करी थी ट्राई कॉइन कैप के ऊपर, नहीं देखी तो जाके देख लेना, टिकट्स विकेट सारी मैंने चीज़ें मैंने बता दी थी। तो वहाँ पे बेसिकली इन्होंने अनाउंस किया है कि अब ये लोग कोई भी बैक या फिर कोई भी पैक वाला जो कॉइन होता है उसको यहाँ पे नहीं लेके आएंगे, सीधे अभी अपना खुद का जेनरिक कॉइन लेके आ रहे हैं यूएसडीसी, जो कि होने वाला है कॉस्मिक वैलिडेटर के थ्रू कॉस्मिक नेटवर्क यानी कि एटम के नेटवर्क के ऊपर। तो ये एक अच्छी बात है जहाँ पे कि आपको एक नया प्रोटोकॉल के ऊपर वापस चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। तो देखते हैं कि कब तक ये आ जाता है और इसके आते टाइम फिर मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा और उसके बाद से आप डायरेक्टली कॉस्मोस की जो चेन है उसके ऊपर यूएसडीसी टोकन को यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है बाइनेंस की तरफ से, और बाइनेंस ने फाइनली कह सकते हैं आज की लास्ट खबर है, तो बाइनेंस ने फाइनली अब यहाँ पे इथेरियम का जो पी ओ डब्ल्यू वाला टोकन है, जिसको हम ऑलमोस्ट क्या बोल रहे थे W E T H W something कुछ था, तो उसको बेसिकली अब हम लोग माइनिंग यहाँ पे कर सकते हैं, माइनिंग पूल यहाँ पे लिया है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं E W sorry E T W जो टोकन है जिसको क्या मिंट कर सकते हो, यानी कि माइनिंग कर सकते हो, जो आपकी पुराने रिक्स अगर इथेरियम की पड़ी है तो आप उसे डेफिनेटली इसको माइन यहाँ पे कर पाएंगे। तो बाइनेंस ने यहाँ पे कहा है कि हाँ हम लोग ने इसका जो पूल है वो स्टार्ट कर दिया है। अभी फिलहाल में आप जीरो पूल फीस को एंजॉय कर सकते हैं। आज ही I think ये चालू हुआ है, जिसको कि आप देखेंगे टेन यू टी सी की बात कर रहे हैं, तो अगर हम इसको I S T में कन्वर्ट करना चाहें तो मैं भी शायद रात के टाइम का समय में देखने को मिल जाएगा। तो आप जाके डायरेक्टली बाइनेंस के ऊपर चेक कर सकते हो। और यहाँ पर अगर बात करें तो इसका सपोर्ट इन्होंने स्टार्ट कर दिया है, लेकिन बाइनेंस का ये भी कहना है कि हमने इसकी माइनिंग को सपोर्ट किया, इसका मतलब ये नहीं है कि टोकन यहाँ पे लिस्ट हो जाएगा। जो भी टोकन है उसे यहाँ पे एक पूरी की पूरी प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा और यहाँ पे कोई गारंटी नहीं है इस चीज़ की कि टोकन बाइनेंस पे लिस्ट होगा, माइनिंग होगा, आपके वॉलेट में मिलेगा, वॉलेट से आप विड्रॉल कर सकते हो, लेकिन अभी लिस्टिंग की कोई भी गारंटी नहीं दी है। तो देखते हैं कि आगे चल के यहाँ पे क्या होता है। और इस पूल में अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो, आपके पास मशीन है, तो बाइनेंस के आ, कह सकते हैं पूल के थ्रू भी आप यहाँ पे पार्टिसिपेशन ईजी तरीके से कर सकते हो। I hope दोस्तों वीडियो सभी को यहाँ पे पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो को पसंद तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाए शेयर करें, ताकि वो लोग भी crypto मार्केट से अपडेटेड रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में दिखे नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर, ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.